Hello everyone, welcome to Magnet Brains. मैं संचिता जैन, आप सभी की Social Science एजुकेटर। आज के सेशन में लेके आई हूं आप सभी के लिए class 9th की सामाजिक विज्ञान में Geography का चैप्टर नंबर 1, जिसका नाम है भारत-आकार और स्थिति। और आज हम जानेंगे भारत के पड़ोसी देशों के बारे में कि भारत के कौन-कौन से पड़ोसी देश हैं, भारत की स्थलीय सीमा से कौन-कौन से देश लगते हैं या भारत की जलीय सीमा से कौन-कौन से देश लगते हैं। तो इस प्रकार से भारत के कुल कितने पड़ोसी देश होते हैं, कहां-कहां पर स्थित होते हैं, भारत किस देश के साथ अपनी सबसे ज्यादा सीमा साझा करता है, किस देश के साथ भारत की सबसे कम सीमा लगती है, ये सारी बातें आज के सेशन में अपन जानने वाले हैं। और इसके पहले मैंने इस चैप्टर को कई सारे पार्ट्स में पढ़ा दिया है, जिसमें शामिल है इस चैप्टर का परिचय, भारत का आकार, भारत की स्थिति, भारत तथा विश्व। और आज बारी आती है इस चैप्टर के आखिरी टॉपिक की, जिसका नाम है भारत के पड़ोसी देश। तो शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि जल्दी से जल्दी और ज्यादा से ज्यादा आज के सेशन को आप सभी लाइक कर दें और शेयर कर दें। जैसा कि आप सभी जानते हैं, Magnet Brains प्रोवाइड कराता है क्लास 6 से लेकर क्लास 12th तक के सारे कोर्सेज, वो भी एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट। जी हाँ, सारी चीजें आपको एकदम फ्री में प्रोवाइड कराई जाती हैं। किसी भी कोर्स को पढ़ने के लिए आपको किसी भी सब्सक्रिप्शन को परचेस करने की आवश्यकता नहीं है। तो फटाफट से जाइए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। और इसी अच्छी बात के साथ और आपके लाइक और शेयर के साथ शुरू करते हैं आज का ये सेशन, जिसका नाम है भारत के पड़ोसी देश। चलिए <clears throat> तो देखें भाई, सबसे पहले मानचित्र पे नजर डालते हैं, उसके बाद थ्योरी पे जाते हैं। ठीक है, Geography को पढ़ने का एक उसूल है भाई। क्या उसूल है कि सबसे पहले आप जाओ मानचित्र पे, उस, उसके बाद आप जाओ किस पे, थ्योरी पे। थ्योरी पे आप गए तो आपका दिमाग घूम जाएगा कि भाई ये चीज कहाँ है, भाई पढ़ने में तो सब समझ में आ रहा है पर दिख कुछ भी नहीं रहा है। तो सबसे पहले भाई देख लो, फिर उसके बाद उसको पढ़ो तो आसानी होगी और समझ में भी आएगा और मजा भी आएगा। क्लियर हो गई ये बात? तो देखें <clears throat> सबसे पहले अपन बात क्या कर रहे हैं, भारत और पड़ोसी देश। ठीक है, मानचित्र अपन देखेंगे किसका, भारत और पड़ोसी देश। ठीक है, <coughs> तो भारत का नक्शा आपके सामने है। ठीक है, और भारत का नक्शा जो अपन देख रहे हैं उसमें हमें कई सारे राज्य और केंद्र शासित प्रदेश दिखाई देते हैं। भारत का नक्शा किससे बना है? भारत के 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेशों से बना है। तो एक बात हमें यहां से क्या पता चलती है कि भारत में कुल कितने राज्य हैं? भारत में कुल 28 राज्य हैं और 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं।
क्लियर है ये बात? भारत में कितने राज्य हैं? 28 राज्य हैं और टोटल 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं। और अपनी भूमि जो है भारत जो है इनके साथ बांटते हैं अपनी भूमि सीमा। भारत के 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश कुछ पड़ोसी देशों के साथ बांटते हैं। क्लियर हो गई ये बात? चलिए तो सबसे पहले अपन मानचित्र में दिशाओं को मेंशन कर लेते हैं, पूरब, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण। उसके बाद जो है सारी चीजें आपको क्लियर हो जाएंगी। चलिए तो ये हो गई अपनी पूर्व दिशा, ये हो गई अपनी पश्चिम दिशा, ये हो गई अपनी उत्तर दिशा और ये हो गई आपकी दक्षिण दिशा। हो गया भाई ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ, पूरब पश्चिम उत्तर दक्षिण, चारों दिशाएं क्लियर। चलिए तो अब देखें भाई, सबसे पहले हम बात करते हैं किसकी, 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेशों की। तो 28 राज्य तो सभी को दिख रहे हैं भाई, 28 राज्य सभी को दिखाई दे रहे हैं भाई। अब बारी आती है कि 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं तो उनके नाम क्या-क्या हैं। 8 केंद्र शासित प्रदेश जो हैं उनके नाम क्या-क्या हैं, ये बात आती है। तो भाई ऊपर से शुरुआत करते हैं, ठीक है, कहां से, उत्तर दिशा से शुरुआत करते हैं। तो सबसे ऊपर अपन को क्या दिखाई देता है, दो केंद्र शासित प्रदेश दिखाई देते हैं। कौन कौन से दो केंद्र शासित प्रदेश दिखाई देते हैं, सबसे पहले देखें तो लद्दाख दिखाई देता है, उसके बाद जम्मू कश्मीर दिखाई देता है। क्लियर है ये बात, लद्दाख और जम्मू कश्मीर दिखाई देता है। उसके बाद जो है हमें कहा, चंडीगढ़ भी दिखाई देगा। उसके बाद कौन दिखाई देगा, कौन सा सॉरी केंद्र शासित प्रदेश दिखाई देगा, दादरा एवं नगर हवेली, दमन एवं दीव, ये एक ही केंद्र शासित प्रदेश है, ठीक है। उसके बाद हाँ भाई एक और छूट रहा है अपना दिल्ली। दिल्ली जो है भारत की राजधानी होने के साथ साथ एक केंद्र शासित प्रदेश भी है, ठीक है। क्लियर हो गई ये बात। उसके बाद अपन आते हैं कहाँ भाई, यहां आ जाओ पांडिचेरी, ठीक है। फिर उसके बाद आ जाओ कहाँ, लक्षद्वीप। उसके बाद कहाँ आ जाएंगे अपन, अंडमान निकोबार द्वीप समूह। तो भाई गिन लेते हैं, एक हो गया अपना क्या, जम्मू कश्मीर, लद्दाख, ठीक है। ऊपर ऊपर के गिनते हैं सबसे पहले, जम्मू कश्मीर, लद्दाख, ठीक है। उसके बाद दिल्ली, चंडीगढ़, चार हो गए। उसके बाद <clears throat> अपन आते हैं पांडिचेरी, लक्षद्वीप, अंडमान निकोबार द्वीप समूह और एक और बसता है कौन सा, दमन एवं दीव और दादरा एवं नगर हवेली। इन दोनों को मिला के एक कर दिया है। पहले ये अलग अलग होते थे, दमन एवं दीव अलग होता था और दादरा एवं नगर हवेली अलग होता था, लेकिन बाद में इनको आपस में मर्ज कर दिया, मिला दिया गया। तो इस तरीके से टोटल कितने केंद्र शासित प्रदेश बनते हैं, टोटल 8 केंद्र शासित प्रदेश बनते हैं। तो भारत जो है, भारत देश जो है, कुल मिला के 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेशों को मिलाकर बनाया गया है। क्लियर। अब भारत के 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेशों में से कुछ राज्य, कुछ केंद्र शासित प्रदेश ऐसे हैं जिनकी सीमा जिनकी सीमा विश्व के अन्य देशों से मिलती है। अब देखते हैं किस किस दिशा में किस राज्य की सीमा किस देश के साथ मिलती है, ठीक है। तो सबसे पहले अपन चलते हैं कहां पर, उत्तर पश्चिम दिशा में। उत्तर पश्चिम दिशा की बात करते हैं तो उत्तर पश्चिम दिशा में कौन कौन से पड़ोसी देश अपन को देखने को मिलते हैं। <coughs> ये रही आपकी उत्तर दिशा और ये रही आपकी पश्चिम दिशा, ठीक है। तो ये कौन सी दिशा रही? ये रही आपकी उत्तर पश्चिम दिशा, ठीक है। ये रही आपकी उत्तर पश्चिम दिशा। उत्तर पश्चिम दिशा में क्या मिलता है आपको? एक देश मिलता है आपको पाकिस्तान और एक देश मिलता है आपको अफगानिस्तान। क्लियर हो गई ये बात? उत्तर पश्चिम, ठीक है। और ये रहा उत्तर पश्चिम का कोना, और यहाँ पर कौन से दो पड़ोसी देश हमें मिलते हैं? एक मिलता है हमें यहां से यहां तक ये अफगानिस्तान, और ये मिलता है अपन को पाकिस्तान, ठीक है। बात आ रही है समझ में? चलिए क्लियर है यहां तक सब कुछ? उत्तर पश्चिम दिशा क्लियर। चलते हैं अब उत्तर दिशा की तरफ। उत्तर दिशा की तरफ चलें तो देखें नेपाल, चीन और भूटान। उत्तर पश्चिम में पाकिस्तान, अफगानिस्तान अपन ने ढूंढ लिए हैं। अब क्या ढूंढना है भाई? अब ढूंढना है नक्शे में नेपाल को, चीन को और भूटान को। किस दिशा में ढूंढना है? उत्तर दिशा में। तो चलो भाई ढूंढ लेते हैं। नेपाल, चीन और भूटान, ये रही आपकी उत्तर दिशा। तो ये रहा भैया आपका नेपाल, ये रहा चीन और ये रहा भूटान। ऑलराइट, नेपाल, चीन और भूटान, तीन देश और मिल गए। कितने देश हो गए? पांच देश हो गए अभी तक, ठीक है। अब पूर्व दिशा की तरफ चलते हैं। पूर्व दिशा में किन दो देशों को ढूंढना है? म्यांमार को और बांग्लादेश को ढूंढना है, ठीक है। तो चलो भाई आ जाओ पूर्व दिशा में। कहाँ है पूर्व दिशा? ये है पूर्व दिशा में म्यांमार को ढूंढना है और बांग्लादेश को ढूंढना है। तो ये रहा आपका म्यांमार और ये रहा आपका बांग्लादेश। ऑलराइट, मिल गया। ये रहा आपका म्यांमार और ये रहा आपका बांग्लादेश। पूरब दिशा भी कवर हो गई। अब कौन सी दिशा बसती है? अब बसती है आपकी दक्षिण दिशा, आखिरी दिशा बसती है। अब आखिरी दिशा में, दक्षिण दिशा में किन दो देशों को खोजना है? खोजना है श्रीलंका को और मालदीव को, ठीक है। तो आ जाओ भाई, श्रीलंका और मालदीव कहाँ है? ये देखो भाई, जलीय सीमा से, तटीय सीमा से जुड़े हुए हैं ये। ये रहा श्रीलंका और लक्षद्वीप के दक्षिण में ये रहा आपका मालदीव। क्लियर हो गई बात? ये रहा श्रीलंका और ये रहा मालदीव। तो श्रीलंका और मालदीव किस सीमा से जुड़े हैं? क्या स्थलीय सीमा से जुड़े हैं? नहीं जुड़े हैं, जलीय सीमा से जुड़े हैं, ठीक है। भारत के दो ऐसे पड़ोसी देशों के नाम बताइए जो भारत की जलीय सीमा से जुड़े हैं। तो उन दो देशों का नाम क्या है? एक का नाम है मालदीव और एक का नाम है श्रीलंका। ऑलराइट, क्लियर हो गई यहां तक की सारी बात। तो टोटल कितने पड़ोसी देशों के बारे में अपन जान चुके हैं भाई? एक हो गया आपका पाकिस्तान, एक हो गया आपका अफगानिस्तान, दो नेपाल, चीन, भूटान, ये हो गए तीन चार पांच, ठीक है। इसके बाद म्यांमार छठवें नंबर पर, सातवें नंबर पर बांग्लादेश, आठवें नंबर पर श्रीलंका और नौवें नंबर पर मालदीव। इस तरीके से नौ पड़ोसी देश देखे अपन ने, जिनमें से जिनमें से सात पड़ोसी देश ऐसे हैं जो कि स्थलीय सीमा से जुड़े हैं, ठीक है। ये जो पड़ोसी देश हैं उत्तर पश्चिम, उत्तर और पूर्व में कौन कौन से हैं? पाकिस्तान, अफगानिस्तान, नेपाल, चीन, भूटान, म्यांमार और बांग्लादेश जो है भारत की स्थलीय सीमा से जुड़े हैं, भारत की स्थलीय सीमा से जुड़े हुए देश हैं। और बाकी के जो दक्षिण दिशा में दो पड़ोसी देश हैं भारत के, वो भारत की जलीय सीमा से जुड़े हुए देश हैं। किससे जुड़े हुए देश हैं? जलीय सीमा से। तो इस तरीके से कुल मिला के नौ देश अपन ने देखे, सात देश हैं जो स्थलीय सीमा से जुड़े हैं और दो देश जलीय सीमा से जुड़े हैं। क्लियर हो गई यहां तक की बात कि कौन कौन से देश कहां कहां कैसे कैसे भारत के साथ स्थलीय और जलीय सीमा बनाते हैं। ऑलराइट, बढ़ा जाए आगे फिर, चलिए <coughs> चलते। एक चीज और सीख लो यहाँ पर, हाँ जी एक चीज और सीख लो। एक चीज ये है कि अभी अपन ने देख तो लिया कि भाई भारत के सात ऐसे देश हैं जो भारत की स्थलीय सीमा से जुड़े हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पर प्रश्न ये आता है कि इन पड़ोसी देशों में से ऐसा कौन सा देश है जो भारत के साथ सबसे ज्यादा स्थलीय सीमा से जुड़ा हुआ है, यानी कि जिसकी सीमा जो है, जिसकी सीमा की लंबाई जो है वो सबसे ज्यादा भारत की सीमा से जुड़ी है, ठीक है। तो वो देश कौन सा है? वो देश है बांग्लादेश। बांग्लादेश एक ऐसा देश है, यहां पर आप देखें पश्चिम बंगाल, ये देखें भाई, ये देखें, ये देखें, सबसे ज्यादा सीमा जो है बांग्लादेश की भारत देश के साथ जुड़ी हुई है। यहां पर देखें मेघालय, त्रिपुरा, ये देखें भाई, दिखाई दे रहे हैं कई सारे राज्य जो हैं भारत के बांग्लादेश से अपनी सीमा साझा करते हैं। तो सबसे लंबी स्थलीय सीमा वाला देश कौन सा है? सबसे लंबी स्थलीय सीमा किस देश की भारत के साथ मिलती है? वो है बांग्लादेश। नाम याद कर लेना है। क्या बात यहां पर बताई गई है कि स्थलीय सीमा सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा स्थलीय सीमा कौन सा देश साझा करता है? बांग्लादेश।
और सबसे छोटी सीमा किस देश की लगती है? सबसे कम सबसे कम सीमा कौन सा देश भारत देश के साथ साझा करता है? वो देश है आपका, ऊपर उत्तर की तरफ अपन देखें तो वो देश है भूटान। कौन सा देश है? भूटान है, ठीक है। ये देखें सिक्किम, असम और अरुणाचल प्रदेश के साथ ये अपनी सीमा बनाता है। तो यहां पर अपन देख लेंगे क्या, भूटान। क्लियर हो गई ये बात? चलिए <coughs> क्लियर है यहां तक की बात। आखिरी में अपन ने क्या सीखा कि सबसे ज्यादा बांग्लादेश की सीमा लगती है और सबसे कम भूटान की सीमा भारत देश से लगती है। सबसे ज्यादा और सबसे कम आपको याद रखना ही है। इतनी बात क्लियर है? स्लाइड की सारी बातें क्लियर हो गई? जल्दी बताओ भाई, क्लियर है? बढ़ा जाए आगे। अब देखें, अब देखें भारत और श्रीलंका की बात करते हैं, ठीक है। भारत का मानचित्र आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है। ये रहा भारत और ये रहा छोटा सा एक द्वीप के रूप में श्रीलंका। <coughs> तो भारत और श्रीलंका के बीच में छोटा समुद्री रास्ता ढूंढो भाई कहाँ है? ये दिख रहा है भाई, एक छोटा सा समुद्री रास्ता दिख रहा है भारत और श्रीलंका के बीच में, ये दिख रहा है आपको, ठीक है। तो भारत और श्रीलंका के बीच में छोटा समुद्री रास्ता पाक जल संधि, ध्यान से सुनिएगा, पाक जल संधि तथा मन्नार की खाड़ी है। भारत और श्रीलंका के बीच में जो छोटा सा समुद्री रास्ता आपको दिखाई देता है वो क्या है? पाक जल संधि और मन्नार की खाड़ी है जो भारत को श्रीलंका से अलग करती है। ये देखें भाई, बीच में छोटा सा समुद्री रास्ता दिखाई दे रहा है, वो पाक जल संधि और मन्नार की खाड़ी के रूप में जाना जाता है, जो कि भारत को श्रीलंका से अलग करता है, ठीक है। अब देखें मालदीव की स्थिति देखें भाई, जलीय सीमा वाले देश देख रहे हैं अपन, ठीक है। क्या देख रहे हैं? जलीय सीमा वाले, एक तो श्रीलंका हो गया, ठीक है, <coughs> एक क्या हो गया आपका श्रीलंका हो गया, और मालदीव। मालदीव कहां पर स्थित है? मालदीव लक्षद्वीप के नीचे है भाई, लक्षद्वीप समूह के दक्षिण में है। ये रहा आपका लक्षद्वीप, ठीक है, और ये रहा क्या? ये रहा मालदीव, लक्षद्वीप के दक्षिण में स्थित है। क्लियर है ये बात? तो मालदीव की स्थिति हमें कहां दिखाई देती है? लक्षद्वीप के दक्षिण में दिखाई देती है, जो कि भारत का एक पड़ोसी देश है, जलीय सीमा में स्थित है। क्लियर? अब देखें भाई, अब बात आती है प्रायद्वीप की। आपको बार बार बताया जाता है भारतीय प्रायद्वीप के बारे में। तो भाई प्रायद्वीप होता क्या है? ठीक है, हम सभी कहते हैं कि भारत का जो निचला हिस्सा है वो प्रायद्वीप के रूप में जाना जाता है। उसको प्रायद्वीप ही क्यों कहा जाता है? ठीक है, इतने भाग को प्रायद्वीपीय भारत ही क्यों कहा जाता है भाई?
क्यों कहा जाता है? आखिर प्रायद्वीप होता क्या है? ठीक है, तो देखना भाई, ध्यान से सुनना, ये परिभाषा आपसे कई बार पूछी जा सकती है और बहुत ही आसान सी बात है, बस नक्शे में आपको देखना है, इस मैप में आपको देख के समझना है। तो प्रायद्वीप सबसे पहली बात तो यह है कि एक भूमि का टुकड़ा है। क्या है? भूमि का टुकड़ा। इतने भाग को प्रायद्वीपीय भारत कहा गया है। तो ये क्या है? जमीन ही तो है। यहां से यहां तक की भूमि क्या है? एक भूमि का टुकड़ा ही तो है। इतनी जगह क्या है? भूमि का एक टुकड़ा है, एक जमीन ही है। तो सबसे पहली बात तो यह है कि प्रायद्वीप जो है एक भूमि का टुकड़ा है जो एक तरफ से भूमि से जुड़ा होता है, यानी कि एक तरफ से स्थल मार्ग से जुड़ा होता है, स्थल सीमा से जुड़ा होता है। तो देखें, एक तरफ की बात करें, ऊपर की बात करें, ये वाला जो भाग है इतना प्रायद्वीप है, प्रायद्वीप का इतना जो ऊपर वाला भाग है वो किससे जुड़ा है? इसके ऊपर क्या है? जमीन ही है, स्थल भाग ही है। तो एक तरफ ये स्थल भाग से जुड़ा होता है और तीन तरफ से पानी से घिरा होता है। अब देखो, ये हो गई इसकी एक साइड, ये हो गई दूसरी साइड और ये हो गई तीसरी साइड। ठीक है, तो पूरब से, पश्चिम से और दक्षिण से, ठीक है, ये इस तरफ पूरब से, इस तरफ पश्चिम से और इस तरफ दक्षिण से ये किससे घिरा है भाई? पानी से घिरा है कि नहीं घिरा है? और इस तरफ उत्तर में कहां से घिरा है? उत्तर में भाई स्थल भाग से घिरा है, ये पूरा स्थल भाग है। और यहां पर सब कुछ क्या है? यहां पर सब कुछ क्या है? यहां पर सब कुछ जलीय भाग है। ठीक है, जलीय भाग है कि नहीं है? ठीक है, तो प्रायद्वीप क्या है? प्रायद्वीप एक भूमि का टुकड़ा होता है जो एक तरफ स्थल भाग से और बाकी तीन तरफ से समुद्री भाग या जल भाग से घिरा होता है। तो वैसी स्थलाकृति को क्या कहा जाता है? उसे प्रायद्वीप कहा जाता है। क्लियर हो गई बात कि प्रायद्वीप क्या होता है। कभी भी अब आपसे परिभाषा पूछी जाए तो आप परिभाषा बहुत अच्छे से बता देंगे, क्योंकि आपको, आपने उसको जो है मैप के माध्यम से समझा है। ठीक है, और कहीं भी ये बात आती है और इससे जुड़ी हुई कहीं भी बातें होती हैं तो एक कंसेप्ट अगर आपका क्लियर है तो दूसरा कंसेप्ट कनेक्टिविटी के साथ ऑटोमेटिकली क्लियर हो जाता है। ऑलराइट, तो <clears throat> भारत और उसके पड़ोसी देशों के बारे में जो जानकारी है वो यहीं पर समाप्त होती है। उम्मीद है कि सारी जानकारी आपको बहुत अच्छे से समझ में आई होगी और इसी के साथ ये चैप्टर भी खत्म होता है। आज के लेक्चर में हमने पूरा चैप्टर खत्म कर लिया है, भारत और भारत के पड़ोसी देशों के बारे में बहुत अच्छे से जान लिया है। तो अगर आप हमारे डेली के लाइव सेशन और रिकॉर्डेड सेशन से जुड़ना चाहते हैं, सारी चीजें उपलब्ध है Magnet Brains के यूट्यूब चैनल, वेबसाइट और एप्लीकेशन पर। Magnet Brains इंडिया का number one hundred percent free online education platform है। इसके अलावा अगर आप ई बुक्स और नोट्स भी चाहते हैं, उनकी लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी, वहां से आप अवेल कर सकते हैं। हमारे पास आपके लिए कई सारे टॉप कोर्सेज भी हैं।
और हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम दोनों मीडियम में उपलब्ध हैं। कई सारे बोर्ड के सिलेबस को कवर कराया जाता है, जैसे कि cbse board, Delhi board, bihar board, UP board, mp board, Rajasthan board. जी हाँ, इतने सारे बोर्ड के सिलेबस को कवर कराया जाता है। साथ ही साथ जिन स्टेट बोर्ड में ncert के पैटर्न को फॉलो किया जाता है उन सारे बोर्ड के सिलेबस को कवर कराया जाता है। हमारे पास आपके लिए कई सारे स्पेशल कोर्सेज भी हैं, जैसे कि वैदिक maths, crash course, spoken English और इतने सारे कोर्सेज एक ही सिंगल प्लेटफॉर्म पर हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट आपको प्रोवाइड कराए जाते हैं। Magnet Brains यूट्यूब के अलावा अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे कि फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर और टेलीग्राम पर भी उपलब्ध है। आप हमें यहाँ भी फॉलो कर सकते हैं, यहाँ से भी सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो आज के सेशन को आप सभी को ज्यादा से ज्यादा लाइक शेयर करते हुए चैनल को सब्सक्राइब भी करना है। तो हमारे साथ बने रहिए, जुड़े रहिए, पढ़ते रहिए, खुश रहिए। Thank you so much.